नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Rajesh Pathak, paediatrician, child specialist, Narayana multi speciality hospital Jaipur. आज हम बात करेंगे Dengue fever की। Dengue, dengue जो कि अभी इस सीज़न में एक महामारी का रूप ले रहा है। Dengue एक सीजनल बीमारी है और एक ये वायरल डिजीज़ है। तो अभी इस सीज़न में हमने देखा है कि बारिश के बाद जब नमी चारों तरफ होती है और ये एक अच्छा सा वातावरण बनता है वायरस को पनपने के लिए, तो कई सारी वायरस डिजीज़ के साथ साथ एक ये Dengue भी अभी अपने पैर पसारना शुरू कर देता है। तो आज हम चर्चा करेंगे Dengue या dengue, इसको हम बोल सकते हैं, कैसे फैलता है, किससे फैलता है, क्या लक्षण होते हैं, क्या Symptoms आएंगे, क्या इलाज इसका संभव है और क्या घरेलू उपचार हैं और साथ ही साथ इससे कैसे बचा जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Dengue की। तो Dengue एक वायरस है, Flaviviridae एक फैमिली है, उस ग्रुप का ये वायरस है। इस ग्रुप में और भी वायरसेस हैं जैसे जैपनीज एंसेफेलाइटिस, येलो फीवर या आजकल आप लोग सुन रहे होंगे जीका वायरस। ये सभी एक ही ग्रुप के वायरसेस हैं और ये वायरस किसी के द्वारा फैलते हैं, चाहे वो मॉस्किटो हो या टिक्स हों। तो इसलिए इन सबको एक कैटेगराइज किया है आर्बो वायरस ग्रुप में। तो जो Dengue virus है, जो अर्बो वायरस है, वो किसी के थ्रू इंसानों में फैलता है। वो Dengue virus फैलता है अपने मच्छर से। कई तरह के मच्छर होते हैं, उनमें से एक जाति है एडीज़। जो एडीज़ मच्छर हैं उसमें से भी Aedes aegypti नामक मच्छर के फीमेल mosquito से ये Dengue virus एक इंसान से दूसरे इंसान में या दूसरी जातियों में भी फैलता है। लेकिन ये जो बीमारी करता है ये इंसानों में करता है। तो चूँकि इस सीज़न में मच्छर बहुत तादाद में आपके आसपास होते हैं तो मच्छरों की तादाद बढ़ती है और उसी के साथ ये वायरस भी पनप रहा होता है। तो मच्छर जो कि एक इन्फेक्टेड इंसान को बाइट करते हैं, खाते हैं, उसका ब्लड सक करते हैं और अपने अंदर उस वायरस को डेवलप करते हैं। तो जब वायरस बहुत रिप्लिकेट होता है मॉस्किटो के अंदर, तो जब यही मॉस्किटो या मच्छर किसी दूसरे इंसान को जो कि स्वस्थ है उसको काटता है तो अपने अंदर के वायरस ये उस इंसान में छोड़ता है और उस इंसान में ये बीमारी शुरू हो जाती है। तो Dengue एक वायरस है जो कि mosquito से फैलता है और इंसान से इंसान में फैलता है। अब Dengue में होता क्या है, तो हमने देखा जो सबसे कॉमन Symptoms या साइन Dengue के हैं वो है बुखार आना। तो इसमें बुखार आता है, आपको सर दर्द या आँखों के पीछे दर्द हो सकता है या और कोई मसल्स पेन है या जॉइंट्स पेन हो सकते हैं। इसके साथ साथ आपको जी मितलाना या उल्टी होना, नोजिया वोमिटिंग या किसी किसी केस में डायरिया भी हो सकता है। साथ ही में इसमें Skin rashes भी आ सकते हैं और कहीं से ब्लीडिंग भी हो सकती है। तो ये कॉमन Symptoms हैं जो कि आपके दूसरे वायरल से भी रिजेंबल करते हैं। तो इस सीज़न में अगर किसी को फीवर आ रहा है और तेज़ फीवर आ रहा है, साथ में ये Symptoms लग रहे हैं, तो अपने को डॉक्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि सिर्फ Symptoms या साइन देख के हम नहीं बता सकते कि ये Dengue होगा, लेकिन हाँ, संभावना हो सकती है Dengue की, क्योंकि ये सीज़न है। तो ये तो हुई लक्षण की बात। अब हम बात करते हैं कि हमें कब डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर आपको, आपके बच्चे को इस दौरान फीवर आ रहा है, तेज़ फीवर है और उसको और कोई Symptoms आपको नहीं लग रहे हैं, लाइक उसकी नाक नहीं बह रही है, उसका गला ख़राब नहीं है, और साथ ही उसको अगर जॉइंट्स पेन हो रहे हैं या उसको वीकनेस फील हो रही है, भूख कम हो गई है, तो हम डॉक्टर की सलाह लेंगे। डॉक्टर इसको देखेगा और आपको राय देगा कि ये वायरल है, मतलब दूसरे कॉमन वायरल है या ये Dengue की संभावना हो सकती है। अब अगर उन्होंने संभावना व्यक्त की है तो हम कैसे जानेंगे कि Dengue है? तो उस Dengue के लिए कुछ टेस्ट डॉक्टर आपको रिकमेंड करेंगे। उसमें से Dengue एंटीजन है, Dengue एंटीबॉडीज़ हैं और दूसरे कॉमन ब्लड के टेस्ट हैं, जिसमें कि हमें ये मालूम चलता है कि ये Dengue बुखार, जो बुखार आ रहा है आपको, ये Dengue virus की वजह से है या दूसरे वायरस की वजह से है। जब एक बार आपकी diagnosis एस्टेब्लिश हो जाता है, डॉक्टर ने बता दिया आपको Dengue है, आपको Symptoms भी हैं, तो अब करना क्या है? तो इस Dengue बीमारी की कोई स्पेसिफिक मेडिसिन नहीं है कि हमने जैसे मलेरिया है उसमें हमने मलेरिया की दवाई दे दी तो मलेरिया ठीक हो जाता है, टाइफाइड की दवाई दे दी तो टाइफाइड ठीक हो जाता है। लेकिन Dengue में ऐसा नहीं है, इसमें कोई स्पेसिफिक मेडिसिन नहीं है। तो डॉक्टर आपके Symptoms, आपकी कंडीशंस या आपकी जो लैब रिपोर्ट्स है उसके अकॉर्डिंग दवाई देगा। तो हमें जो है डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी हो जाता है अगर हमें इस सीज़न में बुखार आ रहा है तो। Dengue एस्टैब्लिश होने के बाद, क्योंकि ट्रीटमेंट डिपेंड करता है आपकी कंडीशन पे, और Dengue का जो कोर्स है वो होता है उसके तीन फेजेज़ हैं। लाइक हम बात करें तो फेब्राइल फेज़, फिर क्रिटिकल फेज़ और फिर recovery phase. Febrile phase है कि आपको मच्छर ने काटा, मच्छर काटने के तीन से चौदह दिन बाद आपको संभावना होती है कि आपको Dengue हो सकता है। कॉमनली ये टू टू सेवन डेज़ होता है कि मच्छर काटने के दो से सात दिन के अंदर जो है वायरस आपके शरीर में अच्छे से ग्रो करेंगे और वो symptoms लाएंगे। तब हमारी फेब्राइल फेज़ शुरू होती है। फेब्राइल फेज़ मतलब कि इसमें आपको बुखार आएगा या दूसरे symptoms जो हमने अभी आपको बताए हैं कि बदन दर्द हो सकता है, जॉइंट्स में पेन हो सकता है, आपका जी मितला सकता है और आपको स्किन में रैशेज़ आ सकते हैं। तो स्किन में रैशेज़ कॉमन होते हैं और 80% Dengue मरीज़ों में ये पाने की या दिखने की संभावना होती है। रैशेज़ कैसे होंगे कि आपके पूरे शरीर में ललाई आ जाएगी। अगर आप आ, किसी शरीर के किसी हिस्से को अपनी उंगलियों से हाथ से प्रेस करेंगे तो उसमें आपके निशान आएंगे, जैसे आप हाँ, हाथ हटाएंगे तो इस तरह के ये रेड फ्लैश आ सकते हैं, या आपको सफ़ेद सफ़ेद जो है चकत्ते से दिख सकते हैं जबकि पीछे बैकग्राउंड आपका रेड हो सकता है। तो ये कहलाते हैं white island in the red sea. इस तरह के रैशेज़ भी आपके आ सकते हैं, या कुछ रैशेज़ ऐसे आ सकते हैं कि जो दबाने से फैड नहीं होंगे, लेकिन छोटे-छोटे रेड स्पॉट्स जैसे कि ब्लीडिंग के हैं वो आपको दिख सकते हैं। इसके अलावा आपकी भूख कम हो सकती है और आपको उल्टी या दस्त हो सकते हैं। तो ये फेब्राइल फेज़ है जो कि तीन से चार दिन चल सकती है। इसके बाद आता है कि फीवर एक बार को कम हो सकता है दो तीन दिन के लिए और फिर से रीअकर होता है। इसको हम कहते हैं बाईफेजिक फीवर। तो फीवर आया तीन चार दिन, दो एक दिन आपका फेब्राइल फेज़ रहेगी और फिर से वापस फीवर आ सकता है। तो ये फेब्राइल फेज़ है, इसमें सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया जाएगा कि आपको बुखार की दवाई या आपको दर्द हो रहा है तो उसके लिए कोई दवाई, साथ ही जैसे जी मिचला रहा है तो उसके लिए कोई दवाई है, पेट दर्द हो रहा है उसकी दवाई है, या दस्त हो गए हैं तो उसकी कोई दवाई। कोई स्पेसिफिक मेडिसिन नहीं होके आपको ये सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया जाएगा। ज़्यादातर लोग इसके बाद ठीक हो जाते हैं या फिर वो क्रिटिकल फेज़ में एंटर कर जाते हैं। क्रिटिकल फेज़ मतलब कि आपका फीवर सबसाइड हो गया, उसके बाद से आपको कॉम्प्लिकेशन शुरू होने लग गए। Dengue कॉम्प्लिकेशंस में क्या होता है कि कॉमन है ब्लीडिंग होना, कि आपकी जो खून की नसें हैं उसमें दिक्कत हो जाती है और आपको जो है वहाँ से ब्लीडिंग होने लग जाती है। जो कॉमन ब्लीडिंग स्पॉट्स हैं वो हैं या तो आपको नाक से नक्सीर आएगी या छोटी सी ब्लीडिंग होगी, मुंह से खून आ सकता है, या अंदर पूरा पूरे जीआई ट्रैक्ट में कहीं से ब्लीडिंग हो सकती है, वो डेंजरस होती है और लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है।
इसके साथ साथ ब्लीडिंग होने के अलावा आपकी जो खून की नसें हैं उसमें से पानी का रिसाव शरीर में हो सकता है। तो आपकी चेस्ट कैविटी में या कि लंग्स के चारों तरफ आपका पानी भर सकता है, प्लूरल इफ्यूजन जिसको कहते हैं, या पेट में पानी भर जाता है जिसको एसाइटिस बोलते हैं, या और जगह सूजन आ सकती है, तो लीकिंग हो सकती है। उससे क्या होता है कि आपके जो ब्लड वेसल्स हैं उसमें पानी की मात्रा कम हो जाएगी और आपका ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा। इसे हम कहते हैं Dengue शॉक। तो इस शॉक में क्या होता है कि आपका ब्लड प्रेशर कम हो गया, ब्लड प्रेशर कम हो गया तो कम ब्लड प्रेशर से जो है खून का दौरा दूसरे ऑर्गन में कम पहुंचेगा। तो खून का दौरा कम पहुंच रहा है तो उस ऑर्गन का बिगड़ना शुरू हो जाता है। तो क्रिटिकल फेज में आपकी ब्लीडिंग हुई, आप शॉक में आए या मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन हो सकता है। तो ये क्रिटिकल फेज़ है, इसका इलाज सिर्फ और सिर्फ हॉस्पिटल में होगा। और ये फेब्राइल फेज के बाद यानी कि तीन चार दिन बाद जब आपका बुखार कम हो जाता है तब होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो जनरली हमने ये देखा है कि बुखार उतर जाता है तो पेरेंट्स थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं कि अब तो बुखार उतर गया, अब कुछ नहीं होगा। लेकिन उस समय अगर बच्चे को या हमें कुछ और दूसरे symptoms आ रहे हैं तो हमें वॉचफुल रहना है। इसके बाद आता है recovery फेज। अगर हम इस फेज़ से निकल गए, फेब्राइल फेज़ निकल गई, कॉम्प्लिकेशंस नहीं हुए, तो recovery फेज़ होती है। इसमें फिर से आपको दाने आ सकते हैं, शरीर में खुजली चल सकती है और आपकी भूख कम हो सकती है और जनरलाइज वीकनेस आ सकती है। लेकिन ये दो से चार दिन चलता है और उसके बाद आप कम्प्लीटली Dengue से फ्री हो जाते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि फुल्ली रिकवर हो गए, क्योंकि पूरा रिकवर होने में हो सकता है आपको एक से दो वीक और लग जाए, लेकिन हाँ आप symptoms फ्री हो जाते हैं, आप एसिम्टोमेटिक हो जाते हैं। तो ये तो बात हुई कि Dengue के लक्षण हैं और ट्रीटमेंट। अब हम बात करते हैं कि हम घर में क्या करें। जैसा मैंने बोला कि करीब करीब 80 प्रतिशत, एटी परसेंट लोग जो हैं माइल्ड सिम्टोमेटिक या एसिम्टोमेटिक होते हैं और घर पे ठीक हो सकते हैं। हाँ, लेकिन diagnosis होना ज़रूरी है। तो आपके बुखार आया, आपने डॉक्टर की विज़िट करी, उन्होंने आपको डायग्नोस किया, लेकिन आपको कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है तो आप घबराएं नहीं। जो दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की हैं वो लें, साथ में ही आप घर पे रेस्ट करें और अच्छे से लिक्विड लें। साथ ही अपने जो कॉम्प्लिकेशंस या वार्निंग साइन है उस पर नज़र रखें। वार्निंग साइन क्या है कि अगर बच्चों को या आपको पेट दर्द अचानक से तेज़ हो गया है, आपकी उल्टियाँ बराबर से चल रही हैं, आपको भूख नहीं लग रही है, आपके हाथ पैर ठंडे हो गए हैं और आपको कहीं से ब्लीडिंग हो रही है, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। हो सकता है कि हम कॉम्प्लिकेशन फेज़ में जाने वाले हों, तो अगर हम टाइम से पहुंच जाएंगे तो टाइम से हमारा इलाज शुरू हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि Dengue से बचा कैसे जाए। जैसा कि हमने पहले ही जिक्र किया है कि Dengue virus एक दूसरे से नहीं फैलता है, साथ रहने से नहीं फैलता है, साथ में खाना खाने से नहीं फैलता है, छूने से नहीं फैलता है। ये सिर्फ और सिर्फ मच्छर काटने से फैलता है। हाँ, कुछ रेयर केसेस में ये ब्लड प्रोडक्ट से भी फैल सकता है कि अगर इन्फेक्टेड ब्लड हमने किसी को चढ़ा दिया उससे हो सकता है, या दूसरे ब्लड प्रोडक्ट से हो सकता है। मदर से चाइल्ड में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या बर्थ के टाइम पे हो सकता है, बट ये रेयर है। जो कॉमन मोड ऑफ ट्रांसमिशन है that is the mosquito bite. तो हमें इससे बचने के लिए क्या करना है, हमें तीन स्तर पे लड़ाई लड़नी है। पहला कि हम मच्छर को नहीं होने दें। तो जो एडीज़ मच्छर है ये ज़्यादातर ठहरे हुए और साफ़ पानी में पनपते हैं, तो हम वीकली या जितना भी संभव हो जल्दी जल्दी जो ऐसी जगह या ऐसे यूटेंसिल्स जो कि अनयूज़ पड़े हैं जहाँ पानी इकट्ठा हो रहा है उसको चेंज करें। जैसे कूलर का पानी हम टाइम टाइम से बदलते रहें, छत पे कोई टंकियाँ ऐसी पड़ी हैं, खुली पड़ी हैं जिसमें पानी इकट्ठा हो रहा है तो उसको हम चेंज करते रहें, गमले हम देख लें, पुराने टायर्स हम देख लें, या कुछ ऐसी चीज़ें जिसमें कि पानी है उसको हम टाइमली बदलते रहें। अगर हम नहीं बदल पा रहे हैं या कुछ ऐसे खड्डे घर के आसपास हैं कि जिसको पानी को ना तो हम निकाल पा रहे हैं ना खड्डा भर पा रहे हैं, तो उसमें हम आ, कुछ जला हुआ तेल डाल सकते हैं जिससे कि मच्छर नहीं पनपे हैं। दूसरे स्तर पे हमें क्या करना है कि अगर मच्छर हो गए हैं तो हमें उसको ख़त्म करना है। उसको ख़त्म करने के लिए बहुत सारे मार्केट में प्रोडक्ट्स हैं, वो आप स्प्रे कर सकते हैं, आप कुछ लगा सकते हैं, कुछ कॉइल्स आती हैं, मॉस्किटो कॉइल्स आती हैं जिससे कि आप मच्छर को दूर भगा सकते हैं। और देसी इलाज है कि आप अपनी नीम की पत्तियां हैं उससे धुआं कर सकते हैं। तो मच्छर पनप रहे हैं लेकिन हम उनको मार सकते हैं। तीसरा जो कारगर इलाज है जो कि हम रोक सकते हैं जिससे, वो है कि मॉस्किटो बाइट को प्रिवेंट करना। किसी भी तरीके से हमें मच्छर नहीं खाए, तो उसके लिए भी बहुत सारी चीज़ें हैं। हम कुछ रिपेलेंट्स हैं जो यूज़ कर सकते हैं, कुछ क्रीम फॉर्म्स में आते हैं, कुछ पैचेस मार्केट में अवेलेबल्स हैं, या और भी कई डिवाइसेस हैं जो कि आप अगर अपने पास रखते हैं या लगाते हैं तो उससे मच्छर दूर रहेंगे। आप कुछ तेल जैसे सरसों का तेल है वो यूज़ कर सकते हैं। बट बेस्ट तो यही है कि हम अपने शरीर को जहाँ तक संभव हो उसको हम पूरा कवर करें। तो मेरी सलाह यही है कि जो बच्चे बाहर खेलने जाते हैं, टेरेस पे जा रहे हैं, बालकनी में जा रहे हैं या गार्डन में खेलने जा रहे हैं, तो एज ए गुड पेरेंट्स हमारी ड्यूटी है कि हम उनको मैक्सिमम कवर कर दें। यानी आप शॉर्ट पहनाना बंद करें, उनको फुल ट्राउज़र्स पहनाएं और जूते मोजे पहनाएं, साथ में फुल स्लीव्स की जो भी है, टी शर्ट है, शर्ट्स है या जो भी वो पहन रहे हैं वो पहना के रखें, और जो अनएक्सपोज पार्ट है वहाँ पे कोई रिपेलेंट क्रीम हम लगा सकते हैं। तो ये सबसे कारगर हमारा तरीका है जिससे कि मच्छर हमें नहीं काटें। तो अगर हम मच्छर काटने से अपने आप को बचा पाएंगे तो डेफिनेटली हम इस जो ये जानलेवा Dengue बीमारी है इससे हम बच सकते हैं। इसके अलावा कुछ देशों में इसकी वैक्सीन भी अवेलेबल है जो कि आपके शरीर में एक पैसिव इम्यूनिटी डेवलप करती है, यानी कि आपके शरीर में ये वैक्सीन दी जाएगी और उससे आपके शरीर में Dengue virus के अगेंस्ट में एंटीबॉडीज़ बनेगी जो आगे आने वाले नेचुरल इन्फेक्शन से लड़ेगी और आपको बीमार नहीं होने देगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये वैक्सीन अभी हमारे देश में उपलब्ध नहीं है। तो हमारे पास सिर्फ एक ही इलाज है कि मच्छर नहीं होने दें, हो रहे हैं तो उनको मार दें, नहीं मार पा रहे हैं तो अपने आप को मच्छर काटने से बचाएं। तो इस तरह से हम Dengue से बचे रहेंगे। Thank you.